विश्व के प्रथम अयरुवेदिक व्यग्यानिक डॉक्टर संजीर भरद्वाज जी ने अब तक पैरलाइसिस के कई मरीजों को विशेश रिसर्च से त्यार की गई दवाओं के द्वारा ठीक करने में सफलता पाई आईए आपको सुनाते हैं इन मरीजों के विचार यह रच्ना लखीन अर कहा है अपलोग पॉंटा सा वी माचल से एग प्रचल रहते हैं जाए पुन्टा सा वी माचल रहते हैं जाए इनको लिवर में बताए श्वास के लाइड़ के गए तेस्ट में काफी प्रब्ल्म आई थी और कारीश ओ पॉर रहा था और इनको खारिश क साउसवक्त में, अल्मोस्ट, तो ऐसे तो ऐसे नहीं, पैडरो स्कैम में 18.5 आया था, मतलब 40% के 30-40% लिवर डैमेज था, आप ऐसा कहना चाहरें, तो उस दब क्या काथ कॉम्दिकेशन यहां, तो पैट में दर्द होता था, अभी पेट में दर्द है पेशन पेशनो और पहले वाली, कोई जो पहले अपना शुरू में पहले हैं, कहां सबसे, आपने कहां ट्रेटमेंट लिया हमारे आने से पहले, यह कहां पर है, चंडि भर, चंडी में, चं जब आपने हमारे यहां पर treatment शिरो किया दा तो अभी एक बार आप इसको कैमरे में दिखा पर ज़ागा है 18.5 वाले को राइट, इट वाज 18.5 और अभी कितना है अभी सर 6.5 वाया है अभी 6.5 तो अल्मोस्ट यह मान के चलो कि यह नॉर्मल ही हो गया अच्छा यह 6.5 वाया है यह कहां से कराया अपने यह पीजेएचंड इगर से अभी पीजेएचंड इगर से ओगा है ठीक है तो यह मान के चलते है कि अगर इसका टोटल असस्मेंट किया जाया तो लीवर आपका अल्मोस्ट नॉर्मल हो गया है तो अभी कोई कॉप्लिकेशन तो नहीं पहले वाली किसी तरह की को दिक्कत हो नहीं है पहले वाली सरा अल्मोस्ट इक है सिर्फ हाँ जेरे में पहले से काफी चेंज आ गया है जी सर ठीक कोई नहीं थेंक्यों जे स्थाओाँ आपका अल्मोस्ट नहीं है जे सकते हैं जे सकते हैं एक्यों नहीं है जे सकते हैं।